अलो बचो आज हम लोग देखेंगे कार पुस्तिका ये फुलवारी कच्छा चार के हिंदी के पुस्तक है तो इसमें आज हम लोग देखेंगे पाठ चार बोलनी वाली गुफा और इसके पहले हम लोगों ने पाठ ने तीन तक के वीडियो देख चुकी हैं तो इसमें दिया पहला प्राशने के सब्दों के अर्थ लिखो, यहां पे हमें सब्द अर्थ लिखना है, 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 यहां पे हमें चहरा, मुख, सूरत, यह हो गया, और इसकी बाद है, तो जिनकी समान अर्थ है, जैसे मुझ, मुझ को हम चहरा कह सकते हैं, मुख कह सकते हैं, सूरत कह सकते हैं, वन, वन का है कानन, जंगल और गहन, इसकी बाद आता है, चंद्रमा, चंद्रमा को इंदु है, इंदु, विसाल के रड़े तो इंदुमीन भी चंदमा होता है, विदुमीन चंदमा होता है, इसके बाद है तलास, तलास का छानवीन कह सकते हैं, जाच है, सोध है, ये सब क्या है, तलास के समानार्थी सब्द है, इसके बाद आता है अंदर, अंदर का भीतर है, आंत्रिक है, अंद्र बैठा है ये सही है तो इसमें हम सही का निसान लगा देंगे फिर खा है कि सेर सिकार की खोज में अपनी गुफा से बाहर निकला तो ये गलत है अब आता है गा गुफा में भालू के पन्यों के जाने के निसान बने थे तो ये गलत है उसमें सेर के पन्यों के निसान बने थे इसके बाद आता है घा, लोमणी की बातों को सुनकर सीर असमंजस में पढ़ गया, तो ये सही है, अब आता है कहानी का सारांस अपने सब्दों में लिखें, वैसे तो कहानी को आप लोग कई बार किताब से पढ़िए, तो कहानी बहुत आसानी से याद हो जाएगी, और इसमे इसमें हमने सार्ट में कहानी दे दिया है, कि किसी जंगल में एक खुंखार सीर रहता था, एक दिन सेर भोजन की तलास में वहाँ लोमणी की गुफा के पास पहुँच गया, लोमणी साम को जब अपनी गुफा के पास आई, तो उसने देखा, कि सेर के पंजे के निसान बन सेर गुफा की अंदर है, इस बात का पता लगाने के लिए वहाँ गुफा से बात करती है, सेर लोमणी की चालांकी को जान जाता, को जान नहीं पाता है, वहाँ लोमणी द्वारा पूछे गए, प्रिश्नों का उत्तर दे देता है, यहाँ पर दे देता है होना चाहिए, औ जिस गुफा में रहती थी, उसे आवाज आ रहे तो उसको पता चल गया कि इसका मतलब कि इसके सेर बैठा हुआ, तभी तो उत्तर आ रहा है, तो अब आगे इसी के दिया गया है, प्रसंख्या 6, दिये गए चित्रों में जानवरों की पहचान करके उनका नाम लिखिए, तो पहला चित्र ये देखो दिया गया है, ये चित्र दिखाया गया है, यहाँ ये जंगल दिखाया गया है, ये चित्र एक दिया गया है, ये जंगल दिखाया गया है, जंगल में एक सेर है, सेर कहां जा रहा है, सेर अपने मान में जा रहा है, तो ये हो गया, अब इसके बाद आता है ये लोमणी को दिखाया गया है ये भी जंगल देश चित्र संख्या दो में जंगल दिखाया गया है जंगल में ये चित्र जो है लोमणी को दिखाया गया है लोमणी अपनी गुफा में जा रही है तो यहां पर हमको चित्र में जानरों को पहचान करके लिखना है तो ये चिन हो गया और इसके बाद है ये दःहाड सही है और इसके बाद ये रहस सही है और ये असमन्य सही है तो इन सब्दों को हम शाट करके जो सही हैं उसको हम इसमें लिख देंगे अब आगे आता है अगला प्रशन संख्या साथ कि पाठ में दी गई कहानी को पढ़ कर प्रशनों के उत्तर दें तो इसमें कहानी को में पहले पढ़ना है पाठ की कहानी को पढ़ेंगे तो हमें प्रशनों के उत्तर पत इसके बाद अगला प्रशन आता है कि किस जानवर को अन जानवरों की अपेच्छा तीब बुद्ध का माना जाता है। सुना है वैसे तो अपने बड़ी दादा-धादी लोग बहुत अच्छी अच्छी कहानिया सुनाते हैं तो हम उनसे जरूर सुनें एक कहानी और अगर नहीं तो हम कछवा और खर्गोज की कहानी सुन सकते हैं तो बस यहीं पर पाठ ये खतम होता है और आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद